हेलो गाइस, आप देख रहे हैं YG Law और मैं हूं yg। और जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है, कोई क्लिकबेट नहीं है, सच्ची बात है। Jurisprudence का सबसे Important topic है और मैं तो बोलूँगा लॉ, पूरे लॉ फील्ड का कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए one of the most important topic है। उसका रीज़न ये है कि ये बहुत छोटा सा टॉपिक है, समझ रहे हो, बहुत छोटा सा टॉपिक है और इसमें से क्वेश्चंस आते हैं। एक क्वेश्चन, कई बार दो क्वेश्चन भी आ जाते हैं। क्लैट में बहुत क्वेश्चंस आते हैं, NET में बहुत क्वेश्चंस आते हैं और Judiciary में भी काफ़ी बार आते हैं एमसीक्यूज में इसके क्वेश्चन। तो ये टॉपिक करना इसलिए Important है क्योंकि इसमें कम मेहनत में मार्क्स आ रहे हैं और अपने कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपका ज्ञान नहीं मैटर करता है, सिर्फ आपके मार्क्स मैटर करते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट करे शुरू करते हैं। तो गाइज, अगर jural opposite, jural correlative और जूरल कॉन्ट्राडिक्टरी, अगर इन तीनों की बात की जाए तो ये टेबल Important है और सिर्फ यही टेबल Important है। ये टेबल रट लो, काम हो जाएगा। इसको कैसे रटना है? इसको रटना है, जो क्रॉस एरो है वो है जूरल अपोजिट, मतलब राइट के क्रॉस में कौन सा है? नो राइट। तो राइट का jural opposite no right, power का जूरल अपोजिट डिसेबिलिटी, इम्यूनिटी का लाइबिलिटी, और ऐसे उल्टा भी चलेगा। उसके बाद वर्टिकल एरोज जो हैं वो हैं जूरल कोरिलेटिव्स, मतलब राइट के ऊपर नीचे वाला। तो राइट के नीचे वाला ड्यूटी राइट का जूरल कोरिलेटिव है। राइट का जूरल कोरिलेटिव क्या होगा? ड्यूटी। इम्यूनिटी का जूरल कोरिलेटिव क्या होगा? डिसेबिलिटी। लाइबिलिटी का जूरल कोरिलेटिव क्या होगा? पावर। तो ये जो एरोज हैं जूरल कोरिलेटिव बताते हैं। उसके बाद जो हॉरिजॉन्टल एरो हैं वो जूरल कॉन्ट्राडिक्टरीज बताते हैं। राइट का jural contradictory privilege, no right का ड्यूटी, ड्यूटी का नो राइट, पावर का इम्यूनिटी, डिसेबिलिटी का लाइबिलिटी, और ऐसे ही पूरा ये टेबल है। और इस टेबल में एक बात ध्यान रखना कि सैलमन जो था वो लिबर्टी यूज़ करता था प्रिविलेज की जगह, तो यहाँ प्रिविलेज की जगह अगर लिबर्टी लिखा है तो भी वो ठीक है। तो ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि लिबर्टी का जूरल अपोजिट क्या है, तो आप बोलोगे तो टेबल में लिबर्टी था ही नहीं, तो लिबर्टी प्रिविलेज एक ही चीज़ होती है। तो लिबर्टी का जूरल अपोजिट क्या हो गया? क्रॉस एरो वाला। तो इसके क्रॉस में क्या है? ड्यूटी। तो लिबर्टी का जूरल अपोजिट हो गया ड्यूटी। ऐसे एक और बात ध्यान रखना कि कुछ टेबल्स में राइट की जगह लिखा होता है क्लेम और नो राइट की जगह ऑब्वियसली लिखा होगा नो क्लेम। तो ये कुछ टर्मिनोलॉजी है जो आपको पता होनी चाहिए। अब कुछ लोग हैं जो चतुर नहीं हैं, जो रैंचो हैं, जिनको एक्चुअली समझना होता है याद करने के लिए, जो बस ऐसे यूं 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 रट नहीं सकते, उनको एक्चुअली कुछ कोरिलेशन बनाना पड़ता है। मैं भी उन्हीं लोगों में से हूँ। लॉ में हर बार समझने को नहीं मिलता, बहुत कम चांस मिलता है। इस टॉपिक में बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्सप्लेनेशन है कि ऐसा क्यों है, जूरल कोरिलेटिव क्यों है। तो अपन ये टेबल समझते हैं। टेबल समझने से पहले टेबल का ओरिजिन जानना जरूरी है। टेबल का ओरिजिन ये है wesley newcomb hohfeld. ये हार्वर्ड कॉलेज में, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में लॉ के प्रोफेसर थे और इन्होंने ये एक फ्रेमवर्क बनाया था। ये इन्होंने जो फ्रेमवर्क बनाया था, ये इन्होंने बनाया था इंटरेस्ट्स इन प्रॉपर्टी का, समझ रहे हो। एक अपन ने पढ़ा था राइट, एक बंडल ऑफ राइट्स होता है। अगर आप प्रॉपर्टी आपके पास होती है तो आपके पास एक बंडल ऑफ राइट्स आता है, है ना। तो वो बंडल ऑफ राइट्स में बहुत सारे राइट्स होते हैं, अलग अलग प्रकार के राइट्स होते हैं, लेकिन उन सारे राइट्स को ही राइट्स बोलते थे लोग, ठीक है, थोड़ी अजीब सी बात है लेकिन समझो, बंडल ऑफ राइट्स है, उसमें बहुत सारे राइट्स आते हैं। वो बहुत सारे राइट्स में सबको ही राइट बोलेंगे तो अपने को पता कैसे पड़ेगा कि कौन से राइट की बात हो रही है, समझ रहे हो। अब जैसे प्रिविलेज, पावर और इम्यूनिटी और राइट, ये चार टर्म्स हैं और इन चारों के लिए ही राइट टर्म यूज होता था। इम्यूनिटी की बात कर रहे हैं तो भी राइट की बोलते थे, पावर की बात कर रहे हैं तो भी राइट बोलते थे, लिबर्टी की बात कर रहे हैं तो भी राइट बोलते थे, प्रिविलेज में भी राइट बोलते थे। तो हॉफफील्ड को ये बात पसंद नहीं आई, तो इन्होंने दो टेबल बनाई, कोरिलेटिव और अपोजिट उसमें बताए। जो जूरल कॉन्ट्राडिक्टरीज हैं वो इनकी टेबल में इन्होंने नहीं बताए थे, वो बैठ गए इनकी टेबल में। ये इनकी टेबल का जीनियस है कि बाद में इनकी टेबल में ये कॉन्ट्राडिक्टरीज भी बैठ गए वैसे के वैसे बिना कुछ चेंज करे। तो ये जो टेबल है इसको बोलते थे Hohfeldian Analysis. ये Hohfeldian Analysis के कॉन्सेप्ट से इन्होंने बताया था इन सब में डिफरेंस, लिबर्टी, पावर, इम्यूनिटी और राइट में क्या डिफरेंस है, ठीक है, क्योंकि कुछ तो अंतर होगा ना। सबसे पहले देखते हैं लिबर्टी और राइट में क्या डिफरेंस है। लिबर्टी और प्रिविलेज जैसा कि मैंने बताया इंटरचेंजेबली यूज होंगे। लिबर्टी का मतलब होता है एब्सेंस ऑफ रिस्ट्रेंट। अब इसको आप ऐसे समझो राइट के कॉन्टेक्स्ट में, राइट का मतलब होता है कि सामने वाले इंसान के ऊपर है कोई ड्यूटी। अगर आपके पास राइट है तो सामने वाले की ड्यूटी है कुछ करने की या कुछ ना करने की। जैसे अगर आपने सामने वाले इंसान से, ये एक इंसान है और इसने सामने वाले इंसान के साथ कॉन्ट्रैक्ट करा है, तो इसका राइट है कॉन्ट्रैक्चुअल परफॉर्मेंस का, और सामने वाले आदमी की ड्यूटी है कि वो कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म करे। ऐसे ही अगर ये बंदा है, इसके पास राइट टू प्रॉपर्टी है, तो सामने वाले की ड्यूटी है कि वो उसकी प्रॉपर्टी में ना घुसे। समझ गए? अगर राइट है तो एक इंसान होगा दुनिया में जिसके ऊपर कोई ना कोई ड्यूटी होगी। जब हम लिबर्टी की बात करते हैं, ठीक है, अब ये सेम केस लिबर्टी का लो। लिबर्टी का मतलब होता है कि इस इंसान के पास आज़ादी है कुछ करने की, इसके पास आज़ादी है ये अपने प्लॉट में आग लगा दे, सामने वाले के पास कोई ड्यूटी नहीं है। समझ रहे हो अंतर, समझ रहे हो? Liberty implies that the law does not forbid a person from doing or not doing an act and arises out of the absence of duties imposed on him. मतलब लिबर्टी का मतलब है इस इंसान के ऊपर कोई ना ड्यूटी होगी ना सामने वाले इंसान के ऊपर कोई ड्यूटी होगी। इंग्लिश में बोला जाए तो liberty arises out of absence of right in another and absence of duty in oneself. अब इस कॉन्सेप्ट को हम लगाते हैं Hohfeldian Analysis पे। अगर आपके पास राइट है तो सामने वाले इंसान के पास क्या होगा? ड्यूटी। अगर आपके पास प्रिविलेज है तो सामने वाले इंसान के पास क्या नहीं होगा? राइट नहीं होगा। क्या नहीं होगा? राइट नहीं होगा। तो ये टेबल में आप देखो कि जो जूरल को रिलेटिव होते हैं, राइट का कोरिलेटिव ड्यूटी है, तो अगर आपके पास राइट है तो सामने वाले इंसान के पास उसकी कोरिलेटिव ड्यूटी होगी। अगर आपके पास प्रिविलेज है तो उसके सामने वाले इंसान के पास कोरिलेटिव नो राइट होगा।
तो जो कोरिलेटिव होते हैं वो सामने वाले इंसान के पास होते हैं, और जो कॉन्ट्राडिक्टरी होते हैं, Jural Contradictory, वो सामने वाले इंसान के पास नहीं होते। अगर आपके पास राइट है तो सामने वाले इंसान के पास प्रिविलेज नहीं है, सामने वाले इंसान के पास ड्यूटी है। अगर आपके पास प्रिविलेज है तो सामने वाले इंसान के पास राइट नहीं है, तो नो राइट। यहाँ पे राइट नो राइट लिख के तो काफ़ी ईजी कर दिया कॉन्सेप्ट। अब सैलमेंट भी यही बोलते हैं। ये सैलमेंट क्या बोलते हैं, क्योंकि अपने को पता होना चाहिए बड़े बड़े लोगों ने क्या बोला है, क्योंकि पूछ लेते हैं। सैलमेंट ने इस कॉन्टेक्स्ट में बोला है rights are what others are to do for me. Rights का मतलब है सामने वाला मेरे लिए क्या करेगा या क्या नहीं करेगा। लिबर्टी का मतलब है मैं मेरे लिए क्या करूंगा, सामने वाले पिक्चर में है ही नहीं। तो ये हो गया कॉन्सेप्ट ऑफ लिबर्टी और राइट से कैसे डिफरेंट है, समझे। नेक्स्ट दो टर्म्स हैं पावर और इम्यूनिटी। पावर देखो होती है एबिलिटी एक पर्सन की to produce a change in given legal relation. अगर एक इंसान के पास पावर है तो उसके पास कैपेबिलिटी है सामने वाले इंसान पे लाइबिलिटी डालने की। इसका एग्जाम्पल है परफेक्ट। अगर आपको किसी ने ऑफर करा कुछ, कॉन्ट्रैक्ट में ऑफर करते हैं ना, फिर एक्सेप्टेंस होता है। तो जैसे मान लो ये पर्सन ए है, इसने पर्सन बी को ऑफर करा कुछ। अब बी के पास पावर है ऑफर एक्सेप्ट करने की। अगर बी अपनी पावर एक्सरसाइज करके ऑफर एक्सेप्ट कर लेता है तो ए के ऊपर बाइंडिंग कॉन्ट्रैक्ट आ जाएगा, ए के ऊपर कॉन्ट्रैक्ट की लाइबिलिटी आ जाएगी। तो पावर का कोरिलेटिव होता है लाइबिलिटी। अगर एक इंसान के पास पावर है तो वो सामने वाले इंसान पे अपनी पावर एक्सरसाइज करके लाइबिलिटी बना सकता है, और उसकी चॉइस है, अगर वो एक्सरसाइज करके बनाना चाहे तो बना सकता है, नहीं बनाना चाहे तो नहीं बना सकता। प्रिविलेज और पावर में क्या अंतर था? प्रिविलेज या लिबर्टी और पावर में अंतर यह है कि प्रिविलेज या लिबर्टी अगर आप एक्सरसाइज करते हो, आपकी लिबर्टी है नंगा नाचने की रोड पे, वैसे नहीं है, मत करना ऐसा, पुलिस वाले पकड़ लेंगे। अगर आपके पास प्रिविलेज है कुछ भी करने की तो सामने वाले इंसान के ऊपर कोई लाइबिलिटी नहीं होती, सामने वाले इंसान के पास नो राइट होता है, समझ गए। ऐसे ही अगर राइट है आपके पास कुछ करने का तो सामने वाले के इंसान के ऊपर ड्यूटी होती है। राइट एक्सरसाइज करने से पहले भी ड्यूटी होती है, लेकिन पावर के केस में जब पावर एक्सरसाइज की जाती है उसके बाद लाइबिलिटी आ जाती है या नहीं आएगी, अगर पावर एक्सरसाइज नहीं की जाएगी तो चॉइस पे है। राइट में हमेशा ही होती है ड्यूटी। इम्यूनिटी बहुत ही सिंपल, अगर किसी के पास पावर है, उसकी पावर से सामने वाले इंसान को एग्जेम्पशन मिल रहा है तो वो इम्यूनिटी हो जाएगी। तो अपन ने क्या सीखा था कॉन्ट्राडिक्टरी में, अगर मेरे पास इम्यूनिटी है तो सामने वाले इंसान के पास क्या नहीं है, पावर नहीं है। और अगर मेरे पास इम्यूनिटी है तो सामने वाले इंसान के पास क्या है, डिसेबिलिटी। तो exemption from power of another is immunity. इसका बेस्ट एग्जाम्पल है डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी। एक पुलिस वाले के पास पावर होती है अरेस्ट करके बंदे को जेल में डालने की, ठीक है, सामने वाले पे लाइबिलिटी क्रिएट करने की। लेकिन डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी जिसके पास होती है उसको आप अरेस्ट नहीं कर सकते। तो अगर आपके पास इम्यूनिटी है तो पुलिस के पास पावर नहीं है। पुलिस के पास क्या है, पुलिस के पास है डिसेबिलिटी। पूरा समझे, पूरा कैसा सीन बैठ रहा है इसमें, समझ रहे हो ना पूरा का पूरा।
तो अब पूरी Hohfeldian Analysis देखते हैं। इसमें हमेशा ध्यान रखना तीन चीज़ें हैं, जूरल अपोजिट, जूरल कोरिलेटिव और जूरल कॉन्ट्राडिक्टरीज। इसमें Hohfeldian Analysis में सिर्फ जूरल अपोजिट और कोरिलेटिव ही थे, जूरल कॉन्ट्राडिक्टरीज बाद में ऐड हुए थे। मतलब ये वाले एरोज थे और क्रॉस एरोज थे, लेकिन ये जो हॉरिजॉन्टल एरोज थे ना कॉन्ट्राडिक्टरीज के, ये बाद में डाले गए हैं, ये अपने हॉफील्ड ने नहीं डाले थे। तो जूरल अपोजिट अब रिवाइज करते हैं फटाफट, आपको एक खतरनाक समझ में आएगा, मतलब जीवन में आप कभी नहीं भूलोगे। जूरल अपोजिट ये तो एकदम सिंपल है, इसका मतलब होता है अपोजिट। जो इंग्लिश लैंग्वेज में अपोजिट्स पढ़ते हैं ना अपन, कि अप का डाउन, स्लो का फास्ट, वो वाला। तो राइट का अपोजिट नो राइट, बहुत ही ये तो अजीब सा है। प्रिविलेज का अपोजिट ड्यूटी, पावर का अपोजिट डिसेबिलिटी, इम्यूनिटी का अपोजिट लाइबिलिटी और वाइस वर्सा। कोरिलेटिव होता है कि अगर आपके पास इनमें से कुछ है तो सामने वाले इंसान के पास क्या होगा। अगर आपके पास राइट है तो सामने वाले इंसान के ऊपर ड्यूटी होगी, अगर आपके पास प्रिविलेज है तो सामने वाले इंसान के ऊपर नो राइट होगा। ऐसे ही पावर होगी आपके पास तो सामने वाले इंसान के ऊपर लाइबिलिटी, इम्यूनिटी आपके पास होगी तो सामने वाले इंसान के पास डिसेबिलिटी। जूरल कॉन्ट्राडिक्टरी है कि आपके पास कुछ है तो सामने वाले इंसान के पास क्या नहीं होगा। अगर आपके पास है डिसेबिलिटी तो सामने वाले इंसान के पास क्या नहीं होगा, लाइबिलिटी। अगर आपके पास है डिसेबिलिटी तो सामने वाले इंसान के पास क्या है, इम्यूनिटी। अगर आपके पास पावर है तो सामने वाले इंसान के पास क्या नहीं है, इम्यूनिटी। समझ रहे हो? जो ये हॉरिजॉन्टल वाले एरोज हैं ये हैं जूरल कॉन्ट्राडिक्टरीज, जो अपने वर्टिकल वाले एरोज हैं ये हैं जूरल कोरिलेटिव, और अपने जो क्रॉस वाले एरोज हैं जूरल अपोजिट। तो गाइज ये हो गया वीडियो कंप्लीट। रटने का तरीका बता दिया, समझने का तरीका बता दिया। अब ये देखो, इतने सब के बाद भी अगर एग्जाम में क्वेश्चन आया कि पावर का जूरल कोरिलेटिव क्या है और आप लाइबिलिटी नहीं करके आए ना, तो प्लीज़ एक काम करना, एक छोटा सा इतनी सी कटोरी लेना, उस कटोरी में पानी भरना और उसमें अपनी नाक डुबो के और मर जाना चुल्लू भर पानी में डूब के, क्योंकि इससे इजी फोकट के नंबर नहीं मिल सकते आपको। इतना कम पढ़ के एग्जाम में क्वेश्चन नहीं सॉल्व होते, और ये क्वेश्चन बहुत रिपीट होता है, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा रिपीट होता है। लेकिन मेरे को विश्वास है कि आपने वीडियो ढंग से देखा होगा और आप क्वेश्चन सही करके आओगे। तो बेस्ट ऑफ लक जो भी एग्जाम दे रहे हो, अगर बाद में दे रहे हो तो बात के लिए बेस्ट ऑफ लक। और अगर आप इतने एंड तक वीडियो देख रहे हो तो पक्की बात है कि आपको अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो गाइस सब्सक्राइब करो, यहाँ पे आ जाएगी प्लेलिस्ट Jurisprudence की, और यहाँ पे आ जाएगी एक और कोई रैंडम वीडियो या प्लेलिस्ट, तो ये भी चेकआउट कर लेना। मैं बहुत अच्छा पढ़ाता हूँ, जितना अच्छा इस वीडियो में पढ़ा है उतना अच्छा हर वीडियो में पढ़ाने की ट्राई करता हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय, टाटा। जाओ आप पढ़ाई करो, क्या देखते रहोगे क्या वीडियो को? जाओ भी, चलो मैं जाता हूँ।